हेलो, मैं doctor Nishi, senior IVF specialist from Prime IVF. कई बार देखा जाता है कि जब भी कोई इनफर्टाइल कपल आता है तो उसको Oral Contraceptive Pills दी जाती हैं। तो पेशेंट के दिमाग में क्वेश्चन आता है या वो डॉक्टर से पूछता है कि मैडम ये ओसीपी Oral Contraceptive Pills जो दी गई हैं ये तो बच्चा न होने के कारण होती हैं और मैं तो आपसे इनफर्टिलिटी का ट्रीटमेंट कराने आया हूँ, आप मुझे ये पिल्स क्यों दे रही हैं? तो इसके बारे में मैं ये आपको बताऊंगी। जो Oral Contraceptive Pills हैं वो एक एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का कॉम्बिनेशन होता है। ये जो टैबलेट होती हैं ये आपको 21 दिन तक खानी होती हैं। अब क्या होता है कि खाली इनका एक ही वर्क नहीं है कि ये आपकी प्रेगनेंसी को रोके, ये तो इनका वर्क है क्योंकि ये ओवुलेशन नहीं होने देती और आपकी प्रेगनेंसी नहीं होती है। ये तो एक इनका अलग वर्क है, कॉन्ट्रासेप्शन का वर्क है। पर इसके अलावा भी जो ये हार्मोन्स होते हैं एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, इनका और भी रोल होता है बॉडी में। तो जब हम IVF करते हैं उससे पहले हम ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव देते हैं, वो तीन मेन काम करती हैं। अगर आपकी ओवरी में कोई सिस्ट है, क्लियर सिस्ट है, यानी कि पानी की गांठ है, उसको ख़त्म करती हैं। अगर आपके हार्मोन इम्बैलेंस है, यानी कि आपकी लाइनिंग बहुत थिक आ रही है और आपकी जो एंडोमेट्रियल लाइनिंग थिक है तो इसका मतलब आपका एस्ट्रोजन काफ़ी हाई हो रहा है, तो ये आपके हार्मोनल इम्बैलेंस को भी ख़त्म करती हैं। इसके अलावा आपकी पीसीओडी को भी कम करने में सहायता करती हैं कि आपके ओवुलेशन रेगुलर हो। जैसे कि आपको हमने थ्री मंथ्स ओसीपी दे दी तो थ्री मंथ्स तक आपका कंटिन्यू, एक महीने आपने खाई, इक्कीस दिन के बाद छोड़ी, फिर पीरियड आया, फिर आपको दिया गया ओसीपी, फिर आपको पीरियड आया, तो ये आपका एक साइकिल रेगुलर भी करती हैं। तो इस तरह से मैंने आपको बताया कि इसके तीन वर्क हो गए आपकी बॉडी में। तो इस तरह से ये आपको IVF में ऐसा पेशेंट आया कि थ्री मंथ से हमें पीरियड नहीं आ रहे, हमने उसको रेगुलर करने के लिए ओसीपी देना पड़ता है और उसके बाद हम उसका IVF का ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। तो इसलिए ओसीपी का भी, ओरल कॉन्ट्रासेप्शन ये जो टैबलेट है, इनका भी एक अहम रोल है IVF में। आप ये मत समझो कि आपको इनफर्टिलिटी है तो आपको है ना ये ओरल कॉन्ट्रासेप्शन तो प्रेगनेंसी बंद करने के लिए दिया जा रहा है, तो कहीं डॉक्टर गलत तो ट्रीटमेंट नहीं दे रहा, ये कई पेशेंट के दिमाग में आ जाता है, पर ऐसा नहीं है, ये भी एक पार्ट होता है IVF treatment का। तो आप इसके बारे में और भी कोई क्वेश्चन जानना चाहते हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।
Prime IVF को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि कोई अपडेट कभी ना छूटे।